Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही आम समस्या जो कभी ना कभी कोई ना कोई आप के घर में या खुद आप पीड़ित हो, Mouth Ulcer, थ्रोट Ulcer, मुंह में छाले और स्टोमेटाइटिस, बहुत सारे नाम है जिसको जाना जाता है। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, Mouth Ulcer और थ्रोट Ulcer, छाले का होना, ये एक बड़ी ही आम प्रॉब्लम है। इसमें इसका सबसे पहले हम जानेंगे क्या कारण है। दोस्तों, अगर आपकी जो है वो छाले एक ऐसा है जो आ, आ, आपकी जो है ओरल कैविटी है, जो आपका मुंह है, आपका जो गला है, अंदर की जो अपनी म्यूकोजा है, उसमें कहीं कंटिन्यूटी में ब्रीच है, एक अल्सर है जिसको हम गले का छाला या अल्सर बोलते हैं। दोस्तों, इसके बहुत सारे कारण हैं जो यूजुअली जो पेशेंट बहुत बार क्या है कि जो कंटिन्यू जो टोबैको लेते हैं, जो पान है, रजनीगंधा, मसाला, ये सारी जो इस टाइप की चीज़ हैं, एक कॉमन जो है उसका रीज़न एक जो है वो टोबैको यूज़ करना है। दूसरा है इम्पोर्टेंट जो है, जो लोग बहुत हाईली स्पाइसी फूड खाते हैं उनको भी रिकरेंट जो है अल्सर की जो है समस्या होती है। या दोस्तों, बहुत बार जो पेशेंट को जो है वो उनका जो जीआई सिस्टम से रिलेटेड, डाइजेशन से रिलेटेड जो समस्या होती है उसके कारण भी उनको अल्सर होते हैं। हो सकता है उनको कॉन्स्टिपेशन रहता है। या दोस्तों, बहुत बार क्या है आपकी लाइफस्टाइल से रिलेटेड भी जो है वो आपको अल्टी मल्टीपल आपको जो ulcers की समस्या, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स जब यहाँ एग्ज़ाम्स वगैरह होती है, स्ट्रेस होता है, स्ट्रेस इंड्यूस्ड अल्सर भी आपको जो है यूजुअली आपको जब आ, पाया जाता है। दोस्तों, ये डिफरेंट जो है वो कारण हैं जो है अल्सर के। अब उसमें आपको जो है वो उसका निवारण कैसे है। सो दोस्तों, सबसे पहले जब अल्सर का कोई पेशेंट आता है तो उसकी हिस्ट्री देखी जाती है, उसका एग्जामिनेशन किया जाता है एंड उसका ड्यूरेशन देखा जाता है। दोस्तों, नॉर्मली अगर हमारे जो है ओरल कैविटी या मुंह में जो अल्सर होते हैं, अगर आपने एक सिंपल ट्रीटमेंट लिया तो पाँच सात दिन में वो हील हो जाते हैं। दोस्तों, अगर कोई अल्सर है जो आपको कई महीनों तक है और उसमें अमूमन आपको पेन नहीं हो रहा, दोस्तों उसको कभी भी हल्के से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर कोई अल्सर आपकी टंग पे है या अंदर बक्कल म्यूकोजा में गाल के अंदर की तरफ है जिसमें पेन नहीं है, कई महीनों से है, सालों से है, दोस्तों वो हल्के से नहीं लें, उसको उचित डॉक्टर को दिखाएं। बहुत बार क्या होता है कि वो कैंसर का भी जो है वो एक रूप ले सकता है, तो उसमें डॉक्टर क्या करता है, उसमें एक बहुत राई जितना सा जांच के लिए एक जिसको हम बायोप्सी लेते हैं, बायोप्सी बोलते हैं, वो एक टुकड़ा लेके उसका हिस्टोपैथोलॉजिकल एनालिसिस कराया जाता है, जिससे हमें ये पता लगता है कि कहीं कोई कैंसर तो नहीं है या कोई कैंसर जैसी बीमारी तो नहीं है, तो उससे उस जो है आगे आने वाले जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसे बचा जा सकता है। बाकी दोस्तों कुछ ऐसी कॉमन साइट्स हैं जैसे जीभ के पीछे के हिस्से में है, गाल के अंदर की जो म्यूकोजा है, वहाँ पे अगर बहुत लंबे समय तक कोई ऐसा अल्सर है जो बिल्कुल टाइट है, आपको छूने पे भी उसमें पेन नहीं हो रहा और बार बार या कोई ऐसा अल्सर है जो ब्लीड कर रहा है, तो ये एक उसमें कैंसर या मैलिग्नेंसी के जो है लक्षण जो हैं जो उसकी तरफ उसको ले जाते हैं, जिससे हमें पहचाना जा सकता है कि मेरे को जो है उचित इसका इलाज कराना चाहिए। आ, इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि जो आपका जो अल्सर होता है अगर उचित समय पे उसका डायग्नोसिस हो जाता है तो जो है, है अगर वो कैंसर भी है तो उससे डरे नहीं, हंड्रेड परसेंट वो ठीक होने लायक है। लेकिन अगर समय पे उसका इलाज नहीं कराया, क्योंकि यूजुअली क्या है ये चीज़ दिखती नहीं है, अपने को माउथ में होती है, इसलिए लोग उसको लिंगर ऑन और लंबे समय तक उसका इलाज नहीं कराते। लोगों का ये मानना है कि सर ये पेन नहीं होता, सर ये अपने आप ठीक हो जाएगा, या वो ये डरते हैं कि अगर मैंने इसको चेक कराया तो इसमें कोई कैंसर निकल जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं है, अगर आप समय पे अगर आप उसका इलाज कराते हैं और अगर वो कैंसर भी है तो हंड्रेड परसेंट वो ठीक होने लायक होता है, क्योंकि समय उचित समय पे उसका इलाज हो जाता है। सो दोस्तों I hope regarding the mouth ulcer this information is useful for you. You can share this information to your family, your friends and colleagues just to create about more awareness. And if you have any query or any questions, you can put my comment box on YouTube channel so I can reply that. Thank you.